और चलिए अधिक जानकारी के साथ सायोगी नीलम इस वक्त लाइप जुड़ी हुई है सिधुन का रुकरता नीलम देखे आज बेहद ही बड़ा और मातपूर्ण दिन है मद्धप्रदेश की राजनुदी के लिहाद से आज नसर्फ मोहन यादव सीमपत की शपत लेंगे जपटी सीमपत की भी शपत दो नेता लेने वाले हैं बड़े जहरे ऐसे में सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूंगी किस तरीकी की तैयारिया है क्योंकि 11 बजे में अब 4 घंटे का ही जो फासला है वो रह गया है 11 बजे जब प्यमोदी वहाँ पर पहुंचेंगे जेपी नडव वहाँ पर पहुंचेंगे अमिर्शाव वहाँ पर पहुंचेंगे किस तरीकी की भव्वे तैयारियां की गई है जी बिल्कुल देखें काफी एहम दिन हैं आज के लिए मध्यप्रदेश की राजनीती के लिहाँ से क्योंकि एक लंबे अंतराल के बाद मध्यप्रदेश को एक कहना चेह भाजपा की तरफ से नया चेहरा मिल रहा है डॉक्टर मोहन यादव आज से मध्यप्रदेश के नय सीम कहलाएंगे शपत ग्रहन करने के बाद साथ ही शायद ही ये पहला मौका है जब मध्यप्रदेश में डिप्टी सीम का फॉर्मूला भी लागू किया गया है डिप्टी सीम जगदीश डेवडा और राजे इंदर शुकल अपने पत की श्रपत लेंगे तयारियों के हम बात करें तो मोती लान लहरू स्टेडियम में भवे तरीके से जो है तयारिया की गई है मंच को एक भविता प्रदान की है क्योंकि यहां पर पीम नरींद्र मोदी के इंदरी ग्रह मंतरी अमिश शाह तो मौजूद रहेंगे साथी साथ दूसरे भाशपा शाशित राजेयों के मुख्य मंतरी और डिप्टी मुख्य मंतरी भी मौजूद रहेंगे जिसमें यूपी के मुख्य मंतरी योगी आदित्यनार, असम के मुख्य मंतरी हेमन बिश्पा शर्मा, महरास के मुख्य मंतरी एकनाशन दे और साथी डिप्टी सीम देवेंद्र फडनविस जो हैं मौजूद रहेंगे इसके अलावा केंद्री मंतरी राजनाथ सिंग और केंद्री मंतरी नितिन गटकरी भी जो है इस कारिकरम में शामिल होने के लिए भुपाल आ रहे हैं तो तमाम वो स्टार पिचार अग जो लगतार मध्यप्रदीश में भाजपा के लिए प्रचार करने के लिए आये थे बड़े चेहरे वो आज इस शपत ग्रहन में शामिल होने जा रहे हैं करीब दस हजार से जादा लोगों के बैठने की भी विवस्थां यहां पर की गई है समय कि अगर हम बात करें तो देखिए जो समय है वो साड़े ग्यारा बजे से जो है शापत ग्रहन का कारिकरम शुरू होगा केंड़ी ग्रह मंत्री अमिश रहा जो है रास्टी अध्धक जेपी नडड़ा के साथ करीब साड़े ग्यारा बजे लाल परेट बैदा जहां मोती लाल लहरू स्टेडियम जो कारिकरम श्थाल है वहाँ पहुचेंगे वही केंद्री जो मंत्री है नितिन गट करी और राजनाथ सिंग वो भी करीब इसी समय के आसपास जो है मोतिलान लहरू स्टेडियम पहुशने वाले हैं पीम नरेंद्र मोधी का भी समय साड़े ग्यारे के आसपास का बताया जा रहा है सुरक्षा के लिहाज से तमाम तरह की विवस्थाइं की गई है बारह सो पन्रह सो से जादा अतरिक्त पुलिस बल भी यहाँ पर मौझू रहेगा और साथ ही साथ जो है जो पूरा प्रोटोकॉल होता है विवी आई पी वो यहाँ पर लागू किया गया है बेलकु निलम और जिस तरीके से यहाँ पर तमाम तैयारिया की गई है जाहिर तोर पर सुरक्षा के भी तमाम इंतजाम कर लिए गै होंगे सुरक्षा के दृष्ट को उन से किस तरीके के इंतजाम निलम वहाँ पर क्योंकि जब पिये मोदी आएंगे जाहिर तोर पर रूट को भी डाइवर्ट करना होगा वहाँ पर जी बिल्कु देखिए सुरक्षा के लिहाद से भी तमाम तरहा के इंतजाम किये गए है कुलिश कमिशना ने पूरी तरहा से कल ववस्थाइं देखिए और उसके बाद नया रूट मैप भी तयार किया गया है लाल परेड मैदान के तरफ जाने के जितने भी रास्ते आज सोबा आठ बजे से ही समय ट्राफिक डाइवर्जन रहेगा लाल परेड जाने के लिए जो है आठ se लेगार के जब तक कारिकरम चलता रहेगा ट्राफिक कूरी तरह से बन रहेगा जितने भी वी वी आई पी मूमेंट सोंगे उनके अलावा जो वहाल उस तरफ जाएंगे कारिक्रम के लिए उनके लिए पार्किंग की भी अलग से वबस्ता की गई है इसके अलावा अगर किसी को लालपुरिड मेदान से आगे जहांगीराबाद की तरफ जाना है बिल्कुल बिल्कुल लिलम जाहर तोर पर सुरक्षा के तमाम इंतिजान किये गए हैं और सुरक्षा हो भी क्यों ना क्योंकि आज बेहदी मातपून दिन है बेहदी बड़ा दिन है मुख्यमंत्री पत की शरपत लेने वाले हैं मोहनयादव दो डेपटी सियम भी यहां पर शरपत लेते वे नज़र आएंगे तमाम तयारियां कर ली गए हैं और अभी हम मोहनयादव की बात ही सुन रहे थे जिसमें उन्होंने सभी से अपील भी की है कि शरपत ग्रेंड समारों में श्रामिल हो और जिस तरीके से यहां पर जब्दी शुदेवरा, राजे इंद्र शुकलभी शरपत लेते वे नज़र आएंगे सुबह साड़े ग्यारा बज़े से शरपत ग्रेंड समारों की शिरवात होगी मोतिलाल नहरू स्टेडियम में जो तैयारिया है वो पूरी कर ली गई है भव्वे तैयारी यहां पर की गई है और तमाम बड़े चहरे बीजेपी के इसमें शामिल होंगे चाहे हम प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की बात करें के इंद्रिक रह मंत्री अमित शाह नितिन गटकरी राजनाथ सिंग ये वो तमाम नाम है जो इस शरपत ग्रेंड समारों में शामिल होने वाले है निलम जिस तरीके से यहां पर दो जेपिटी सीम शापत लेने वाले हैं सीम शापत लेने वाले क्या अभी तक कोई जानकारी मिल पाई है कि क्या मंत्रीयों का भी आज़ शापत ग्रेंड होगा इसे लेकर कोई अपडेट जी बिलकु देखे कल तक कहा जा रहा था कि सीम और डिप्टी सीम के साथ ही जो है कैबिनेट मंत्री भी शपत ले सकते हैं हलाकि फिलहाल इस कारिकरम को कुछ दिनों के लिए आगे बढ़ा दिया गया है क्यूंकि कई तरह की समीकर्णों को कैबिनेट में साधने की पूरी कोशिश यहां पर जो है रहेगी क्यूंकि सीम के अगर हम बात करें तो इतना बड़ा कोई अनुभवी चेहरा नहीं है ऐसे में सीम के हिसाब से उनके मताबिक कैबिनेट में नए चेहरों के साथ-साथ अनुभवी चेहरों का एक मिला जुला समीकरण रहना बेहत जरूरी हो जाता है इसके इलावर जिस तरह से हम देख रहे हैं कि यादव समाज या OBC वर्ग को साथने के लिए सीम मत्यप्रदेश में अब यादव समाज से दिया गया है वहीं जो डिप्टी सीम है वो S.C. वर्ग से आते हैं और ब्रामःन या सवर्णों को साथने के लिए जो दूसरे डिप्टी सीम है वो ब्रामःन जाती से आते हैं तो कुछ इसी तरीके का मिला जुला समीकरण कैबिनेट में भी हमें देखने को मिल सकता है जिस तरह से कहीं न कहीं ये नजर आ रहा है ना सरफ मध्यप्रदीश में बलकि 36 गड़ और राजिस्तान में भी हम देखे कि भाजपा अपने एक नई या यू कहें कि यंग ब्रिग्रेट तयार करने की कोशिश कर रही है तो ये अनुमाल लगाया जा रहा है कि अब कैबिनेट में भी जो है नए चेहरों को मौका जादा दिया जा सकता है ऐसे विधायक जो पहली दूसरी ये तीसरी बार के विधायक है पहले शार कैबिनेट मंतरी ना भी रहे हो तो उन्हीं भी जो है इस बार कैबिनेट में मौका दिया जाएगा साथ ही साथ जो छेतरी समी करण है उसे साथने की भी पूरी कोशिश की जाएगी क्योंकि देखें महा कोशल से हम बात करें तो प्रहलाद पटेल को वहां से चुनाव जरूर लड़वाया गया है पर ये इतने बड़े चहरे हैं कि इन्हें कैबिनेट से उपर ही दर्जा देना पार्टी के लिए जरूर एक बड़ी जिम्मेदारी होंगी क्योंकि प्रहलाद पटेल के हम बात करें तो केंदी राज्यमंत्री रहे चुके हैं बड़ा दर्जा उनके पास रहा है एसे में अब ये देखना होगा कि छेटरी समीकरण को साधने क्ले कैबिनेट में क्या कुछ जो है समीकरण देखने को मिलेंगे जिसे लेकर की समय ज़रूर लगेगा तो अभी फिलहाल कैबिनेट विस्तार को कुछ दिन आगे के लिए टाल दिया गया है तमाम तरहा के समी करण नए सीएम के पसंद तमाम चीज़ों को धान में रखते हुए जो है कैबिनेट का विस्तार किया जाएगा यहां पर हम बात करें तो कई ऐसे नाम भी शामने आ रहे थे पहले भी रहे चुके हैं मंत्रियों और इसके अलावा नए चेहरों का भी जो है नाम सामने आ रहा है जिनमें कि अगर हम बात करें तो भुपाल से ही विधायक रामेश्व शर्मा की दावेदारी मानी जा रही है महिलाओं में अगर हम बात करें तो क्रिशना गौर की ललीता यादव की और अर्चना चिटनिस का नाम सामने आ रहा है कि महिलाओं को देखते हुए जो है कैबनेट में महिला मंत्रियों की संख्या शायर इस बार बढ़ा दी जाए क्योंकि जिस तरह से हम देख रहे हैं कि विधान सभा चुनाओं में भी महिलाओं पर जादा फोकस किया गया लोग सभा के मद्दे नजर भी जो है इस बात का खासा ध्यान रखा जाएगा तो ये तमाम तरह किसमी करेंट होगी कि आखिर कैबनेट में किनकिन चेहरों को जखा मिलती है क्या एक बार फिर से बीजेपी सबको चौका आती है जिस तरीके से तमाम फैस्टल ये गए हैं टी सीम को लेकर मुखे मेंटरी को लेकर ये देखने वाली बात होगी नीला आप नजर बना कर रखिए एक बार फिर से आप से जुड़ेंगे फिलाल बहुत बहुत धनेवात अमाम जानकारियां तक